Hello everyone, welcome to my channel Sudha Ki Rasoi. और आज है यहाँ पर बहुत ही ख़ास लेकिन आसान और हेल्दी रेसिपी, वो है lauki ka halwa, जिसे dudhi भी कहा जाता है, जिसे ghiya कहा जाता है, इंग्लिश में bottle gourd कहा जाता है। और बहुत सस्ते मिलते हैं, पूरे सीजन मिलते हैं। और ये ऐसा halwa है, इसे मैंने इस तरीके से बनाया है, शाही halwa है, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें ऐसी डाली हैं कि आपको एक शाही फ्लेवर मिलेगा। इस नॉर्मल लौकी के हलवे को मेरे तरीके से बनाकर एक बार खाएंगे तो सारे और हलवे आपको इसके आगे फीके लगेंगे। बहुत टेस्टी बनता है और मेरे तरीके से बनाएंगे तो आप देख रहे हैं इसका कलर, इसका टेक्सचर कितना अमेजिंग, कितना टेस्टी लग रहा है। तो बस फटाफट शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। सबसे पहले इसे दूध में ही बना रही हूँ, पानी का एक बूंद भी नहीं डालना है। दूध को एक लीटर लें और उसे आधा रिड्यूस कर लें उबालते हुए धीमी आंच पर। तो जब तक दूध वहाँ पे रिड्यूस हो रहा है, यहाँ पे लौकी देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको चूज़ करना है अच्छी लौकी। आप इस तरह से नेल, अपने नाखून को इस तरह से अंदर लगाएं, अगर आसानी से वो जा, चला जाता है, फील आता है कि ये बहुत नरम है। इस तरह से आप मार्केट से लाते हुए चेक कर सकते हैं। अगर वो थोड़ा सा छिलका आपको दबाने में नाखून से हार्ड लगता है तो समझिए वो लौकी halwa के लिए अच्छा नहीं है। लौकी कौली होनी चाहिए, नरम होनी चाहिए। देखने से पता चल जाता है उसके बीज अंदर से बहुत छोटे, बहुत नरम हो, उस तरह की लौकी लेनी है। अच्छे से धो लेना है, छिलका निकाल लेना है। छिलका है पील कर लिया है। मेरे पास एक, आप देख रहे हैं मैं काट के दिखा रही हूँ, तो इसके जो बीज है बहुत छोटे छोटे हैं, बीज बहुत नरम है, जिसे हमें डिस्कार्ड करने की, हटाने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसी ही लौकी लेनी है आपको halwa banane के लिए। ये देखिए बहुत छोटे छोटे, बहुत मुलायम से बीज है, तो इसी तरह का लेना है। यहाँ पे ग्रेटर लेंगे, कद्दूकस कर लेंगे, बहुत आसानी से कद्दूकस हो जाता है। ये नरम लौकी होती है। बड़े वाले छेद से करें ताकि जल्दी से ये कद्दूकस हो जाए। मेरे पास एक medium size की लौकी थी और एक छोटा पीस मेरे पास पड़ा हुआ था, वो दोनों मैंने ले लिया है। तो इस तरह से इसे कद्दूकस कर लेंगे सारी लौकी को। लौकी को कद्दूकस करके ज़्यादा देर तक ना रखें, वो काले पड़ने लगते हैं तो उसका halwa अच्छा नहीं बनेगा। आप पूरी तैयारी कर लें और जैसे ही लौकी को कद्दूकस कर लें उसे तुरंत फ्राई करने के लिए गैस पे चढ़ा दें। ये टिप्स, ये ट्रिक आप ज़रूर फॉलो करें। तो आप बड़े वाले छेद से इसे ग्रेट करें ताकि आपका halwa लौकी का बिल्कुल लच्छेदार बने। और नरम लौकी लेंगे तो आपकी लौकी का halwa बिल्कुल रसीला बनेगा। desi ghee में बनाएंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक बड़ी सी कढ़ाई रख लें ताकि आपको चलाने में आसानी हो। दो बड़े चम्मच शुद्ध desi ghee डाल दें और तुरंत कद्दूकस किया हुआ यहाँ पे लौकी डाल दें। तो यहाँ पे जितने भी लौकी थी मैंने कद्दूकस करके तुरंत ऐड कर दिया। आप हल्का देखेंगे, हल्का हल्का काला इसमें कलर चेंज होने लगता है। तो फटाफट इस प्रोसेस को करें, कद्दूकस करने के बाद बिल्कुल भी ना रखें। अब इसका सही तरीका क्या है। लौकी को बिल्कुल भी कभी पानी में उबाल के कुकर में सीटी लगा के halwa ना बनाएं, वो शाही टेस्ट नहीं आएगा। घी में अच्छे से भुनें, भून कर बनाएंगे। इधर दूध को भी चेक करते रहें। अब इसे पूरी तरह से शाही टेक्सचर और लुक देने के लिए और टेस्ट देने के लिए थोड़ा सा अच्छे ब्रांड का Kesar 10 से 15 धागे डाल दें। इससे दूध का कलर अच्छा आएगा और इसका फ्लेवर भी अपना होता है। और Kesar डालने से दूध में जो कलर आएगा वो लौकी के, लौकी में जब ऐड करेंगे दूध को तो लौकी का जो halwa है वो कलर चेंज करेगा। नॉर्मली लौकी बहुत हल्की इस तरह से लाइट कलर की होती है, तो इसमें Kesar ज़रूर डालें अच्छा कलर लाने के लिए। और साथ के साथ यहाँ पे लौकी को चलाते हुए लगातार भूनते भी रहें मीडियम फ्लेम पे। अब यहाँ पे गाढ़ा किया हुआ दूध डालना है और सबसे ख़ास बात ध्यान रखनी है कि लौकी को आपको चेक कर लेना है पहले, halwa बनाने से पहले थोड़ा सा मुंह में डाल के कहीं वो कड़वा तो नहीं है। कई बार लौकी कड़वी निकल जाती है तो उससे आपका पूरा halwa ख़राब हो जाएगा। तो halwa बनाने से पहले ज़रूर लौकी को चेक कर लें, कड़वा तो नहीं है। अगर लौकी खाने में थोड़ी मीठी लगती है, अच्छी लगती है तो उस लौकी का halwa बनाएं। और कभी-कभी ये होता है कि लौकी अगर हम अच्छे से भुनते नहीं हैं तो दूध डालते हुए लौकी दूध फट जाता है। और अगर बिल्कुल कच्चा दूध डाल देते हैं तो भी दूध फटने का चांस रहता है लौकी में। तो यहाँ पे ये ट्रिक ज़रूर फॉलो करें, दूध फटने का चांस रहता है। जब आप दूध को गाढ़ा करके लौकी में डालेंगे तो दूध फटेगा भी नहीं और लौकी को भून भी लेंगे और उसका फ्लेवर भी अच्छा आएगा गाढ़े। फिर आपको अलग से Mawa या Khoya डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लौकी के हलवे में ज़रूर आप दूध को गाढ़ा करके ही डालें। तो यहाँ पे हाफ मैंने दूध डाला है, तो चेक कर लें पहले हाफ दूध डाल के, गाढ़ा किया हुआ दूध डाल के चेक कर लें। अगर वो नहीं फटता है तब बचा हुआ दूध डालें, नहीं तो आप देखें कि आ, आपका दूध आपने पूरा डाल दिया गाढ़ा किया हुआ किया हुआ और आपका halwa फट गया तो वो अच्छा नहीं रहेगा। तो पहले थोड़ा सा दूध डाल के देखें। तो मैंने यहाँ पे देखा आधा दूध डाल के फटा नहीं, फिर मैंने यहाँ पे पूरा दूध Kesar वाला ऐड किया है। तो आप देखेंगे फिर इसे अभी आप जितना थोड़ा थोड़ा इसमें बॉयल आता रहे उतना ही इसे आप गैस रखेंगे, फ्लेम उतना रखेंगे, हल्का हल्का बॉयल आता रहे। बिल्कुल तेज़ आंच पे दूध को नहीं सुखाएंगे ताकि लौकी अच्छे से धीमी आंच पर दूध के साथ जब पकेगी तो ही उसका एक अच्छा शाही फ्लेवर आएगा। अब देखिए जब दूध में अच्छे से, Kesar वाले दूध में अच्छे से पका है तो आप इसका कलर देख रहे हैं कितना प्यारा कलर आया है लौकी का। आप जब वो लौकी का जो ग्रीन नेचुरल कलर होता है जब थोड़ा थोड़ा पकता है तो वो लाइट हो जाता है, तो वो हलवे का कलर इतना अच्छा लगता भी नहीं है। तो ज़रूर Kesar डालें, शाही तरीके से बनाना है। और इस तरह की अगर इस तरीके से बनाते हैं तो आप किसी भी ख़ास ओकेज़न पे, ख़ास कोई बड़ी पार्टी में आप डाइनिंग टेबल पे ये डेजर्ट या फिर रेसिपी रखना चाहते हैं तो बहुत ही सबको पसंद आएगा। जैसे ही दूध के साथ पक के halwa अच्छे से तैयार हो जाए, ड्राई हो जाए, तो लास्ट में हम चीनी डालेंगे। शुरू में चीनी बिल्कुल नहीं डालेंगे, उस वजह से लौकी पकेगी नहीं। चीनी डालने के बाद मीडियम फ्लेम पे ही गैस को रखें और चीनी जब पिघलेगी तो थोड़ा सा पानी रिलीज़ होगा, halwa ढीला हो जाएगा। फिर उस प्रोसेस को भी मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए चीनी का जो पानी निकला है उसको सुखा लेना है, बिल्कुल ड्राई कर लेना है।
तो यहाँ पर अभी गैस को थोड़ा सा धीमा कर लेते हैं ताकि halwa थोड़ा सा धीमे धीमे पकता रहे। अब इसमें शाही तरीके से बना रहे हैं, इसके फ्लेवर को और बढ़ाने के लिए आप बहुत सारे dry fruits डाल सकते हैं। यहाँ पे मेरे आ, मेरे पास ये मिक्स मिक्स्ड सीड्स हैं बहुत सारे, जिसमें आप इसमें मेलन सीड्स है, पम्पकिन सीड्स है, सनफ्लावर सीड्स है। तो ऐसे मुझे मिक्सचर मिल गया था, वो ले लिया है। कुछ कटे हुए बारीक बादाम, काजू और पिस्ता ले सकते हैं। और और भी ड्राई फ्रूट आप अपने मनपसंद के हिसाब से डाल भी सकते हैं, या फिर कोई आपके पास ड्राई फ्रूट कम ज़्यादा हो तो स्किप भी कर सकते हैं। हल्का सा एक चम्मच desi ghee डाल के इसको हल्का सा रोस्ट कर लेना है, जिससे इसका ड्राई फ्रूट का एक करकरा सा, एक कुरकुरा सा halwa में टेक्सचर आएगा, जो खाने में halwa के स्वाद को और अच्छे से बढ़ा देगा। तो हल्का सा धीमी आंच पर इसे भून ले, बिल्कुल हल्का सा भुनना है, ज़्यादा नहीं इसको जलाना है। और यहाँ पे इसे प्लेट में निकाल लें। तब तक यहाँ पे आप देख रहे हैं halwa भी अच्छे से चीनी डालने के बाद ड्राई हो चुका है। आप इसका कलर देख सकते हैं, टेक्सचर देख सकते हैं। किसी भी और जो आप बहुत तरह के halwa खाते होंगे उससे ये halwa कम नहीं लग रहा है। इसका स्वाद भी बहुत ही बेहतरीन है जब आप एक बार बना के इस halwa का स्वाद चखेंगे। अब जैसे ही ये सारे अच्छे से तरह से ड्राई हो जाए, यहाँ पे भुना हुआ गैस बंद कर दें इस समय। और इस समय भुना हुआ, क्योंकि halwa और कढ़ाई हर चीज़ गर्म है, यहाँ पे भुना हुआ ड्राई फ्रूट सारे डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने बचा लिया है ऊपर से गार्निश करने के लिए। अब इसको अच्छे से यहाँ पे halwa के साथ मिक्स कर देंगे। तो बन गया है बिल्कुल शाही हमारा नॉर्मल जो लौकी होती है उसका halwa, और बहुत टेस्टी बनता है इस तरह से। और ये है कि इसमें आप अगर एक बार बना के बहुत ढेर सारा ठंडी में रख देते, देखिए आप इसका टेक्सचर, इसका कलर कितना प्यारा है। तो क्या आपको लगता है कि ये लौकी का बना हुआ है? किसी को भी सर्व करेंगे तो जब उसके मुंह में ये स्वाद घुलेगा तो कोई कह नहीं पाएगा कि ये नॉर्मल लौकी का halwa बना है। और इसे आप ठंडियों में ढेर सारा बना के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, हफ्तों तक खाएं क्योंकि ये ख़राब होने वाला नहीं है। बहुत अच्छे से हमने इसे पका लिया है, घी में भून लिया है, तो बिल्कुल ख़राब होने वाला नहीं है। और जितनी बार भी आपको खाना हो फ्रिज से निकालें, उतनी क्वांटिटी में वापस पैन में गर्म करें। जितनी बार आप इसे गर्म करेंगे उतनी बार इसका स्वाद दो गुना बढ़ता जाएगा। तो बहुत सारा बना के रखें ठंडियों में और रोज़ इस शाही लौकी के हलवे को एंजॉय कर सकते हैं। ऊपर से अच्छे से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर दें, देखने में भी अच्छे लगते हैं और स्वाद तो इसका बहुत ही बेहतरीन है। आप देख रहे हैं कलर इसका, इसका टेक्सचर। तो आप भी इस ठंडी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका halwa कैसा बना। अगर आपको मेरी ये वीडियो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। अपने फ्रेंड अपने रिलेटिव्स के साथ इस रेसिपी को शेयर ज़रूर करें।
और हेल्दी है ये halwa, बच्चों को खिलाएं। बढ़ती उम्र के बच्चों के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें दूध है, desi ghee है, dry fruits है और टेस्टी तो इतना है कि बच्चे पूरी की पूरी कटोरी ख़त्म कर देंगे। और बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, बस थोड़ा सा चलाने में टाइम लगता है। कद्दूकस बहुत ईजिली हो जाता है। बस आपको बस ये बता रही हूँ कि लौकी को आप एक बार चेक ज़रूर कर लें कड़वा ना निकले। लौकी बिल्कुल नरम लेके आएँ, बिल्कुल उसके बीज बहुत छोटे छोटे बहुत नरम हो, उस तरह की लौकी बेटर रहती है इस तरह की halva recipe बनाने के लिए। तो यहाँ पे देख रहे हैं Kesar ज़रूर डालें, लौकी का halwa बनाते हैं तो Kesar ज़रूर डालें। चलिए, thank you for watching this recipe. Bye bye.